नमस्कार। जब आप कभी अपना thyroid test करवाते हैं और सपोज़ कीजिए उस टेस्ट में जो आपके T3, T4 की वैल्यू है वो आपकी नॉर्मल से कम आ जाती है और जो आपके TSH की वैल्यू है वो आपकी नॉर्मल से थोड़ी ज़्यादा आ जाती है। तो अब आप उस report को लेकर अगर अपने डॉक्टर के पास कंसल्ट करने जाते हो तो कुछ डॉक्टर आपको इस report को देखकर बोलते हैं कि आपका Thyroid तो कम है, जबकि सेम report को देखकर कुछ डॉक्टर बोलेंगे कि आपका Thyroid बढ़ा हुआ है। क्यों? एक डॉक्टर ने आपकी T3 और T4 की वैल्यू देखी जो कि नॉर्मल से कम थी और उन्होंने बोल दिया कि आपका Thyroid कम है। दूसरे डॉक्टर ने सेम report को देखकर आपका TSH जिसमें बढ़ा हुआ है उसको देखकर बता दिया कि आपका Thyroid बढ़ा हुआ है। अब इस बात पे आप बिल्कुल कंफ्यूज हो जाते हो कि Thyroid बढ़ा हुआ है या घटा हुआ है। एक डॉक्टर कह रहा है कि आपका Thyroid कम है, जबकि सेम report को दूसरे डॉक्टर कह रहे हैं कि आपका Thyroid ज़्यादा है। तो ये जो कन्फ्यूज़न क्रिएट हो गई है, मैं आप आज आपको इसके बारे में टोटली क्लियर कर देती हूँ कि आप अपनी report को क्या बोलोगे। हाइपोथायराइड है यानी आपका Thyroid लेवल कम है, या फिर हाइपरथायराइड है यानी कि Thyroid लेवल ज़्यादा हो रखा है। तो सबसे पहले तो मैं ये क्लियर कर देती हूँ कि Thyroid कम या ज़्यादा ऐसा कुछ भी नहीं होता है। ये आपके Thyroid हार्मोन्स हैं जो कम या ज़्यादा होते हैं। Thyroid तो एक ग्लैंड है, एक ग्रंथि है जो हार्मोन्स बनाती है। कौन से हार्मोन बनाती है? T3 और T4, जिसको T3 को हम कहते हैं ट्राई आयोडोथायरोनिन, इसमें तीन आयोडीन के मॉलिक्यूल्स होते हैं। T4 को हम कहते हैं टेट्रा आयोडोथायरोनिन, इसमें चार आयोडीन के मॉलिक्यूल्स होते हैं और इसी को हम थायरोक्सिन कहते हैं। तो जब भी हम ऐसा बोलते हैं, जनरली जो पेशेंट बोलते हैं या हम डॉक्टर्स भी बोल देते हैं कि आपका Thyroid कम या ज़्यादा है, तो इसका मतलब है कि आपके Thyroid हार्मोन्स कम या ज़्यादा हैं। तो देखिए, जनरली Thyroid report में तीन चीज़ें हमें देखने को मिलती हैं, T3, T4 और TSH। इसमें जो आपके T3 और T4 हैं, केवल वही आपके Thyroid हार्मोन्स हैं जो Thyroid ग्लैंड बनाती है और जो पूरी बॉडी में अपना एक्शन दिखाते हैं। बाकी जो TSH होता है वो आपका Thyroid हार्मोन्स नहीं है, वो आपका thyroid stimulating hormone है। जब भी बॉडी को, ब्रेन को मैसेज आता है कि बॉडी में थायरोक्सिन कम हो रखा है, तो जो ब्रेन में जो मास्टर ग्लैंड होती है पिट्यूटरी, वहाँ से TSH आता है, Thyroid stimulating hormone. और ये हार्मोन Thyroid ग्लैंड के पास जाकर उसको ऑर्डर देता है, इंस्ट्रक्शंस देता है, स्टिमुलेट करता है कि बॉडी में थायरोक्सिन ख़त्म हो रखा है, जल्दी जल्दी प्रोडक्शन बढ़ाओ। तो जो TSH है वो Thyroid हार्मोन नहीं है, वो thyroid stimulating hormone है। उसका जस्ट काम इतना है कि वो Thyroid ग्लैंड के पास जाएगा, उसको ऑर्डर देगा कि ब्रेन से ऑर्डर आया है, बॉडी में थायरोक्सिन नहीं है, जल्दी से प्रोडक्शन को बढ़ा दो।
तो जो हमारी report है वो report होती है हमारी T3 और T4 के बेस के ऊपर, क्योंकि यही Thyroid हार्मोन्स हैं। तो अगर आपकी report में T3 और T4 normal से कम है तो हम बोलेंगे कि आपके Thyroid कम है, Thyroid हार्मोन्स कम है and you are suffering from the hypothyroidism. Hypo means below normal. और अगर आपके T3 और T4 ज़्यादा है, नॉर्मल से ज़्यादा है, तो हम बोलेंगे कि आपके है हाइपरथायरॉयडिज्म, मीन्स अबो नॉर्मल। जो T3 T4 hormones हैं वो कम या ज़्यादा है, इसके बेस पर सिर्फ report दी जाती है। अब कई बार आपने भी देखा होगा कि कुछ डॉक्टर T3 T4 तो करवाते ही नहीं हैं, वो सिर्फ TSH करवाते हैं, Thyroid stimulating hormone. कई सिविल हॉस्पिटल्स की भी हमारे पास report आती है जिसमें सिर्फ TSH होता है, तो उसके बेस पे हम कैसे देंगे? अब देखिए, Thyroid stimulating hormone का काम है Thyroid को इंस्ट्रक्ट करना, ऑर्डर देना। अब ब्रेन से आ गया, TSH आ गया, वो Thyroid ग्लैंड के पास गया, उसने उसको इंस्ट्रक्शन दी, Thyroid ग्लैंड ने Thyroid हार्मोन्स बना दिए। अब कई बार क्या होता है कि वो ऑर्डर दे रहा है लेकिन Thyroid में कुछ प्रॉब्लम है ग्लैंड में, या उसकी जो प्रोडक्शन है वो नहीं हो पा रही है, तो ब्रेन के पास फिर से मैसेज आता है कि आपका जो हार्मोन्स है थायरोक्सिन वो कम हो रखा है, तो और TSH आएगा। ऐसे करके TSH इतना बढ़ जाता है बॉडी में, और उसका सिर्फ एक ही मतलब होता है, अगर आपका TSH बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो इसका मतलब है कि आपकी Thyroid ग्लैंड काम नहीं कर रही है, थायरोक्सिन हार्मोन बॉडी में नहीं बन रहा है and you are suffering from again hypothyroidism. तो अगर आपने T3 और T4 नहीं करवा रखा है, देखो अगर T3 T4 है तो तो बिल्कुल नॉर्मल ही है। आप अपने T3 T4 thyroxine hormone की वैल्यू देखिएगा, अगर वो नॉर्मल से कम है तो हाइपो है, अगर वो नॉर्मल से ज़्यादा है तो हाइपर है। लेकिन जिन पेशेंट्स का T3 T4 नहीं होता, सिर्फ TSH होता है, उसमें थोड़ा सा अपोजिट हो जाता है। अगर आपका TSH बढ़ा हुआ है तो आपके हाइपोथायरॉयडिज्म है। TSH बढ़ने का मतलब यही होता है कि आपकी Thyroid ग्लैंड प्रोडक्शन नहीं कर पा रही है, मतलब बॉडी में थायरोक्सिन हार्मोन नहीं है। और अगर TSH normal से बहुत ज़्यादा कम हुआ है तो इसका मतलब है कि you are suffering from hyperthyroidism. तो अपनी report को लेके कंफ्यूज नहीं होना है। कई डॉक्टर्स हैं वो सिर्फ TSH को ज़्यादा देख के बता देते हैं कि Thyroid बढ़ा हुआ है, जबकि ऐसा कुछ नहीं है। जो आपकी रिपोर्ट्स होती है वो थायरोक्सिन हार्मोन के ऊपर होती है, क्योंकि थायरोक्सिन हार्मोन ही ऐसे हार्मोन है जो Thyroid ग्लैंड बनाती है। TSH आपकी Thyroid ग्लैंड नहीं बनाती है, वो सिर्फ एक इंस्ट्रक्शन आता है ब्रेन से। तो अब आप कंफ्यूज मत होइएगा, जब भी आप अपनी report किसी को ओरली बताते हो तो अब आप क्लियर बता दीजिएगा कि आपके Thyroid कम है या Thyroid बढ़ा हुआ है, मतलब Thyroid हार्मोन आपका कम है, हाइपोथायरॉयडिज्म है, या Thyroid हार्मोन बढ़ा हुआ है या हाइपरथायरॉयडिज्म है। Thank you.